हाय फ्रेंड्स, welcome my channel. चलिए बनाते हैं चार से पाँच टमाटर से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी। जब कुछ आपको टेस्टी भी खाना हो और थोड़े आसान भी रेसिपी चाहिए तो आप इसे बना के ज़रूर खा सकते हैं, पूरे परिवार को भी खिला सकते हैं। जिसके लिए यहाँ पे तीन टमाटर को हम रफली कट कर लेंगे और साथ ही यहाँ पे दो बड़ा चम्मच यहाँ मैंने बेसन के डाल दिए हैं। तो थोड़े से पानी डाल करके यहाँ पे इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और साथ में एक इंच अदरक लिया है, उसको भी हम थोड़ा सा छील करके अच्छे से रफली से कट कर लेंगे और साथ में इसको भी डाल के टमाटर के साथ ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद यहाँ दो टमाटर के हम रफली से कट कर लेंगे। यहाँ तीन टमाटर हमने ग्राइंड किया है। आप फैमिली के हिसाब से, मेंबर के हिसाब से टमाटर का स्वाद कम या अधिक कर सकते हैं, क्वांटिटी कम या अधिक कर सकते हैं। दो टमाटर को ऐसे रफली कट कर लिया है। एक बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने तेल की ऐड कर दी है। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद यहाँ पे एक टीस्पून यहाँ पे मैंने ज़ीरा डाल दिया, एक टीस्पून हींग का, एक टीस्पून यहाँ पे राई के डाल दिए, एक टीस्पून यहाँ पे मेथी के दाने डाल दिए, थोड़े से हींग डाल दिया जो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ में मैंने मेथी यहाँ पे करी लिप्स लिए, फ्रेश करी लिप्स है, उसको भी डाल के अच्छा से यहाँ सारी चीज़ों को अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद दो टमाटर को हमने रफली काट लिया तो वो डाल करके टमाटर को अच्छे से गला लेंगे। यहाँ पे हाफ टी स्पून यहाँ मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा नमक डाल देंगे। नमक पहले थोड़ा हम कम ही डालेंगे, हमें टमाटर गलने तक नमक डालना है, तो थोड़ा टमाटर अच्छे से गल जाए इतना ही नमक डालना है। और ढक कर कम से कम उसको दो मिनट तक पका लेंगे, गैस का फ्लेम लो करके। अब देखिए टमाटर को अच्छे से गल गया है नमक की वजह से। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमने टमाटर और जिंजर और बेसन का जो हमने घोल बना के रखा था पेस्ट, वो डाल के अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद हम दो कप इसमें पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से खौला लेंगे। अच्छे से हम इसे पका लेंगे और यहाँ पे बेसन की वजह से ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। आप पानी की क्वांटिटी कम या अधिक कर सकते हैं थिकनेस अपने हिसाब से।
अगर घर में हो सिर्फ़ टमाटर तो आप इसे बनाइए। इसके साथ आपको सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। और ढक करके यहाँ पे पाँच मिनट तक हमें इसे और पका लेना है। उसके बाद थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे। यहाँ पर रफली हमने दो हरी मिर्ची कट करके डाल दी है। अब मिर्ची के भी स्वाद अपने हिसाब से कम या अधिक कर सकते हैं। उसको हम ढक करके फिर से पाँच मिनट तक पका लेंगे। जब तक कि इसके बेसन का कच्चापन थोड़ा दूर ना हो जाए। अब देख सकते हैं बेसन की वजह से थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करना। अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें आप। ऊपर से हम थोड़ी फ्रेश धनिया डाल देंगे। हमारे देखिए, देख सकते हैं बहुत ही कम टाइम में और टेस्टी से हमारे यहाँ पे बिना टमा, बिना दही के, बिना लहसुन प्याज के, बिना मसालों की टेस्टी रेसिपी हमारी बनके तैयार हो गई है। आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आप देख सकते हैं कि बनाना भी कितना आसान है ये। बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाता है। कुछ अलग खाने का मन हो तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करना। गर्म गर्म चावल के साथ खाइए तो बहुत ही टेस्टी लगता है ये। फिर मिलते हैं एक नई आसान रेसिपी के साथ। Thank you for watching and good bye, take care.